जय माता दी भक्तजनों, कैसे हैं आप सब? आप सभी पर माता रानी की कृपा बनी रहे। चलिए आज जानते हैं भगवान शिव के 19 अवतारों की गाथा और उनसे जुड़े हुए रहस्य, कब और कैसे भगवान ने अवतार लिए थे। भगवान शिव की आराधना, भगवान शंकर के शास्त्रों में प्रचलित कथाओं को सुनने और सुनाने का बहुत ही महत्व माना जाता है। धार्मिक ग्रंथ ग्रंथों में आप भगवान विष्णु के अनेक अवतारों के बारे में सुनते हैं, परंतु भगवान शिव के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। तो चलिए आज जानते हैं भगवान शिव पुराण से भगवान शिव के 19 अवतारों का वर्णन। वीरभद्र अवतार। भगवान का शंकर का यह अवतार दक्ष के यज्ञ में माता सती द्वारा अपने देह त्याग देने पर हुआ था। जब यह बात भगवान शिव को पता चली तो माता सती ने अपने प्राण अग्नि में त्याग दिए हैं। तब उन्होंने क्रोध में अपने सिर से एक जटा उखाड़ी और उसे पर्वत के ऊपर पटक दिया। उस जटा के पूर्व भाग से भयंकर वीरभद्र प्रकट हुआ। शिव के इस अवतार ने दक्ष का यज्ञ विध्वंस कर दिया और उनका सिर काटकर उनको मृत्युदंड दिया। पिप्पलाद अवतार। भगवान ने पिप्पलाद अवतार कथा है कि पिप्पलाद ने देवताओं से पूछा कि क्या कारण है कि मेरे पिता दधीची जन्म से पूर्व ही मुझे छोड़कर चले गए। देवताओं ने बताया कि शनि ग्रह की दृष्टि के कारण ही ऐसा कुयोग बना। पिप्पलाद यह सुनकर बड़े क्रोधित हुए। उन्होंने शनि को नक्षत्र मंडल से गिरने का श्राप दे दिया। श्राप के प्रभाव से शनि उस समय आकाश से गिरने लगे। देवताओं की प्रार्थना पर पिप्पलाद ने शनि को इस बात पर क्षमा किया कि शनि जन्म से लेकर 16 साल तक की आयु तक किसी को कष्ट नहीं देंगे। तभी से पिप्पलाद का स्मरण करने मात्र से शनि की पीड़ा दूर हो जाती है। नंदी अवतार। कथा के अनुसार शिलाद नामक एक मुनि ब्रह्मचारी थे। वंश समाप्त होते देख उनके पितरों ने शिलाद से संतान उत्पन्न करने को कहा। शिलाद ने अनियुज, अयुनिज तथा मृत्युहीन संतान की कामना से भगवान शिव की तपस्या की। तब शिव के वरदान से कुछ समय बाद भूमि जोतते समय शिलाद को भूमि से उत्पन्न एक बालक मिला। शिलाद ने उसका नाम नंदी रखा। शिव ने नंदी को अपना गणाध्यक्ष बनाया और मरुतों की पुत्री स्वेषा के साथ नंदी का विवाह भी हुआ। भैरव अवतार। भैरव को भगवान शंकर का पूर्ण रूप माना गया है। ब्रह्मा जी का पांचवा सिर कटने के कारण भैरव को ब्रह्म हत्या के पाप का दोष लगा था। तब काशी में भैरव को ब्रह्म हत्या के पाप से मुक्ति मिली थी, इसीलिए काशी के लोग भैरव की भक्ति अवश्य करते हैं। अश्वत्थामा अवतार। भगवान शिव के इस अवतार की बात करें तो महाभारत के गुरु गुरु द्रोणाचार्य के पुत्र अश्वत्थामा भगवान शंकर के अंश अवतार थे, क्योंकि शिव जी को पुत्र के रूप में पाने के लिए द्रोणाचार्य ने घोर तपस्या की थी। ऐसा मान्यता है कि अश्वत्थामा आज भी अमर है। सरभाव अवतार।
भोलेनाथ के इस अवतार में उनका स्वरूप आधा मृग और आधा शेष सरब पक्षी का था। बता दें कि भगवान शिव के इस अवतार से नृसिंह भगवान की क्रोधाग्नि को शांत किया था। गृहपति अवतार। आइए अब जानते हैं भगवान शिव के सातवें अवतार यानी गृहपति अवतार के बारे में। इनके बारे में यह बताया गया है कि एक दिन मुनि को वीरेशलिंग के मध्य एक बालक दिखाई दिया। मुनि ने बालक रूपधारी शिव की पूजा की। उनकी पूजा से प्रसन्न होकर भगवान शंकर ने सुचिस्मती के गर्भ से अवतार लेने का उन्हें वरदान दिया, जिसके बाद कालांतर में सुचिस्मती गर्भवती हुई और भगवान शंकर सुचिस्मती के गर्भ से पुत्र रूप में प्रकट हुए थे। ऋषि दुर्वासा का अवतार। भोलेनाथ के सभी अवतारों में ऋषि दुर्वासा का अवतार भी प्रमुख माना गया है। धर्म ग्रंथों के मुताबिक सती अनसुईया के पति महर्षि अत्रि ने ब्रह्मा के निर्देशानुसार पत्नी सहित ऋषिकुल पर्वत पर पुत्र कामना से घोर तप किया था। तप से प्रसन्न होकर ब्रह्मा, विष्णु और महेश तीनों उनके आश्रम आए और फिर उन्होंने कहा कि हमारे अंश से तुम्हारे तीन पुत्र होंगे जो त्रिलोकी में विख्यात तथा माता पिता की यश बढ़ाने वाले होंगे। हनुमान अवतार। शिव जी के इस अवतार के बारे में भला कौन नहीं जानता है। भगवान शंकर का यह सबसे शक्तिशाली, बुद्धिमान, साहसी के समान माना गया है। इस अवतार में उन्होंने एक बानर के रूप में अवतार लिया और बाद में भगवान राम की भक्ति की थी। वृषभ अवतार। भगवान शंकर के विशेष परिस्थितियों में वृषभ अवतार लिया था। कथा अनुसार जब विष्णु भगवान दैत्यों के मारने के लिए पाताल लोक, तो उन्हें देखकर कई स्त्रियां उन पर मोहित हो गई। उन स्त्रियों से उत्पन्न विष्णु के पुत्रों ने पाताल से पृथ्वी तक बड़ा उपद्रव मचाया था। उन्हें घबराकर ब्रह्मा जी शिव जी के पास गए और रक्षा की प्रार्थना करने लगे। तभी शिव जी ने वृषभ अवतार लेकर उनका संहार किया था। यतिनाथ अवतार। भगवान शंकर ने यतिनाथ अवतार लेकर अदिति के महत्व का प्रतिपादन किया था। उन्होंने इस अवतार में अतिथि बनकर भील दंपति की परीक्षा ली थी, जिसके कारण भील दंपति को अपने प्राण त्यागने पड़े थे, गंवाने पड़े थे। कृष्ण दर्शन अवतार। शिव जी के इस अवतार को लेकर यज्ञ आदि धार्मिक कार्यों के महत्व को बताया गया है। इसी कारण इस अवतार को पूरी तरह से धर्म प्रतीक माना गया है। धर्म ग्रंथों के अनुसार इक्ष्वाकु वंशीय श्राद्ध देव के नौवीं पीढ़ी में रा, रा, राजा नभग का जन्म हुआ था। अवधूत अवतार। शंकर भगवान ने अवधूत अवतार लेकर भगवान इंद्र के अहंकार को चूर किया था। धर्म ग्रंथों में अवतारों की कहानियों का विस्तार से वर्णन किया गया है। भिक्षुवरी अवतार। भगवान शंकर देवों के देव हैं। संसार में जन्म लेने वाले हर प्राणी के जीवन के रक्षक भी हैं। भगवान शंकर का भिक्षुवरी अवतार यही संदेश देता है। सुरेश्वर अवतार। भोलेनाथ के सुरेश्वर अवतार के पीछे की कहानी यह है कि उन्होंने एक छोटे से बालक उपमन्यु की भक्ति से प्रसन्न होकर उसे अपनी परम भक्ति और अमर पद प्रदान किया था।
किरात अवतार। महादेव के हर अवतार के पीछे कोई न कोई वजह रही है। भगवान शिव के किरात अवतार के पीछे की कहानी यह है कि वे किरात अवतार लेकर उन्होंने पांडुपुत्र अर्जुन की वीरता की परीक्षा ली थी। सुनट नर्तक अवतार। पार्वती जी के पिता हिमालय ने उनकी पुत्री का हाथ मांगने के लिए शिव जी ने सुनट नर्तक वेश धारण किया था। हाथ में डमरू लेकर शिव जी नट के रूप में हिमालय के घर पहुंचे और नृत्य करने लगे। नटराज शिव जी ने इतना सुंदर और मनोहर नृत्य किया कि सभी प्रसन्न हो गए। जब हिमालय ने नटराज को भिक्षा मांगने को कहा तो नटराज शिव ने भिक्षा में पार्वती को मांग लिया। इस पर हिमालय राज अति क्रोधित हुए। कुछ देर बाद नटराज भेषधारी शिव जी पार्वती को अपना रूप दिखाकर स्वयं चले गए। उनके जाने पर मैना और हिमालय को दिव्य ज्ञान हुआ और उन्होंने पार्वती को शिव जी को देने का निश्चय किया। ब्रह्मचारी अवतार। दक्ष के यज्ञ में प्राण त्यागने के बाद जब सती ने हिमालय के घर जन्म लिया तो शिव जी को पति रूप में पाने के लिए घोर तप किया। पार्वती जी की परीक्षा लेने के लिए शिव जी ब्रह्मचारी का भेष धारण कर उनके पास पहुंचे। पार्वती ने ब्रह्मचारी को देख उनकी विधिवत पूजा की। तब ब्रह्मचारी ने पार्वती से उनके तप का उद्देश्य पूछा और जानने पर शिव की निंदा करने लगे। तब उन्होंने शमशानवासी और कापालिक भी कहा। यह सुन पार्वती जी को बहुत क्रोध आ गया। पार्वती की भक्ति एवं प्रेम को देखकर शिव ने उन्हें अपना वास्तविक स्वरूप दिखाया था। यक्ष अवतार। यक्ष अवतार शिव जी ने देवताओं के अनुचित और मिथ्याभिमान को दूर करने के लिए धारण किया था। चलिए आज हमने जाना भगवान शिव के 19 अवतारों के बारे में। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को।